हलो बच्चों कथ्या 10 के ncrt mathematics आप पढ़ रहे हैं परस्णा वाली 12.3 और question नमबर 8 है इस परस्णा वाली में टोटल 16 question है बहुत जल्दी जल्दी सारे question करवा दिये जा रहे हैं ठीक है तो question को ध्यान से देखिएगा एक दोडने का पत है यानी racing track है जिसके बाएं और दाएं सिरे अर्ध बृताकार है अब ध्यान से देखिए पढ़ ये question आगे क्या कहता है कहरा दोनों आंतरिक समानांतर रेखा खंडों के बीच की जो दूरी है वो 60 मीटर है इन में से परते एक रेखा खंड 106 मीटर लंबा ह ये दिये पथ 10 मीटर चौणा है तो ग्यात करना है नीचे दिया गया न अभी मैं पहले आपको फिगर बना के इसकी बारे में समझाता हूं तब आपको समझ में आएगा ऐसे कुछ कम समझ में आ रहा होगा देखो ये चित्र मैंने बनाया पीछे दिख रहा ना आपको ये समझ के चलना ये कितना है 40 मीटर है जो मैं खीच राओं ठीक है ये कितना है बाबु ये 60 मीटर है आपको समझ के चलना है और इसमें कह रहा है कि परतेक रेखाखंड की जो लंबाई है वो 106 मीटर है यानि यह चीज कितना है 106 मीटर है यह यहां तक जो इसकी लेंथ है ठीक है तो इधर साइड भी क्या है 106 मीटर ही है बाहर की साइड में ठीक है तो यहां से इधर के साइड भी 106 मीटर ही यह है इ इसमें कोई दिक्कत किसी को नहीं न सब अच्छा है आलिज बेल चलो अब समझो कि के अंत्रिक किनारों के अनुदिस एक पूरा चक्कर लगाने में चली गई दूरी ग्याद कीजिए यानि जो पत्थ है और पत्थ कौन सा है यही पत्थ है यह क्या है रास्ता है समझ लो जहा लोग इसी पर दोड़ते हैं जहां मैंने डट किया है यह पत्थ के आंत्रिक किनारों के अनुदिस एक पूरा चक्कर लगाने में चली गए दूरी यानि इसको पूरा टोटल कोई अगर घूमेगा तो कितनी दूरी जाएगा पहले यह ग्याद करना है दूसरा इस पूरे प अधान में आप देखे क्या क्या करना है ठीक है लिखिए पहले पत्थ की आंत्रिक लंबाई पहले यह लंबा कितना है टोटल यह तो देखो तब तो कुछ हो सकता है ना इस पर कितना तोड़ना पड़ेगा लिखो पत्थ की आंत्रिक लंबाई कितना है भाई 106 इधर है 106 इधर है तो पहले तो आप इनको जोड़ लोगे 106 गुड़ा सरी गुड़ा नहीं दोनों जोड़ लो दो बार तो 106 और आगे ये तो इधर इधर की लंबाई हो गई लेकिन पूरे पत का निकालना है तो इधर साइड में देखो एक सरकुलर बना है न ही अर्धवरित बना है आख यहीं से हम देखें तो यह अर्धवरित बनता है संधोथ थोड़ा स grad Subhanum अलग बात है औक Dawag Ten और यह यह कंदा ना पंदेखो कुछ क cheesy तैपाउना को यह क्या है नो इसंग्या वह सबस्कार आपन यहां सम्झोए से से मि कि नारे पर भी से मि सरकल वन रहे यह तक थीक है इसको मिला भी सकते हुए से अभी बताएंगे यह क्या यह से मि सरटएगा अगर देखो तो एक से मि सरकलिधर है टोटल बया पत्ध की बात हो रहे इस रास्ते की तो यह सेमिसर्कल की रूप में है इधर भी है तो दो सेमिसर्कल की परिधी उसमें जोड़ी जाएगी ठीक है टू इंटू आर्ध भृत का क्या निकालोगे परिधी ना परिधी ठीक है यानि सर्कॉंफ्रेंस आफ टू सेमिसर्कल उके इनको जोड़ लीजिए यह आपका दो सो बारा हो गया प्लस टू इंटू आर्ध भृत क्या होता है पहले तो यह जानलो भृत का परिधी क्या होती ह तो पइयार होती है तो अर्धविट हो जाएगा तो पाईयार का आधा कर दोगे ठीक है आधा कर दोगे एनिए हाफ कर दोगे तोकुपाई आपान किया करोगे डूं चलो देखो अर्धविट की orth gdzie और बाइस बटे साथ रागोद ठीक है समझव समय एक मिनट और समझना है तो पाई कमान आप रख सकते हो बाइस बटे साहर कमान लेकिन रखेपो आपुट रेडियस की रखोंगे रेडियस क्या दिया है समझो देखो पहली बात तो साथ दिया है आपका अंत्री कॉल न यह चीज आपका साथ दिया है तो यह अगर बृत था एक इसको मानलो एक बृत्ताकार है तो जो हमें अर्धबृत हम रख रहे हैं यह बाहर से पूरा नहीं लिए ट्रेक तो हमारा यहीं से शुरू है न यहीं से तो इसका साथ का अधा कितना होगा तीफ न यहीं रेडियस कितना होगा तीस आएगा इस वाले टू जो एक टू बचरा इसको गुड़ा में ऐसे लिख लो और उसके बाद क्या करोगे उसका मान रख दो पाई का पाई कमान बाइस बटा साथ रखोगे दसमलों में रखोगे ज तीस का दो में करोगे साथ हो जाएगा टोटल फाइनल में करोगे 188.4 सम्थिंग आएगा 188.4 इसका गुड़ा तो आप करी सकते हो फाइनल में आप जोड़ घटा लोगे तो कितना आएगा 400 के लगबग आएगा तो यह हो जाएगा 400.4 हम निकाल के आ रहे थे लंबाई न तो मीटर में आएगा यह क्या हो गई अभी अभी क्या हो गई बाबु हमारा यह फास्ट पार्ट जो कोईश्चन का था वो डन हो गया यह पत्थ की पूरी लंबाई आ गई यह जो यहां से चल रहा था ठीक है अब सिकेंड पार्ट पर जरा ध्यान देना इसमें दो लिख लो याइस क्रीन साथ लेवो में सिकेंड पार्ट दिखाता हूं को इस चन में दो पार्ट था कि जल्दी करिए देखो बच्चों कमेंड के पीछे ना पड़ो मैं सबका कमेंड देख रहा हूं ठीक है ठीक अब यहां पर आपको थोड़ा समझने वाली चीज ज्याद पूरा पत्थ है जहां मैंने अभी आपको बताया था डाट डाट इनका पूरा का आपको छेत्रफल निकालना है तो पहले आपको यह समझना है कि यह है क्या अगर इस लाइन को हम यहां पर सिधा फिदा बढ़ा लें आप देख रहा हूं इसको भी बढ़ा लें इसको भी प्रॉब सेय और द्यूर्ट आफान पर यहां मैं यहां पर इस लिख सी लिख दिया यांनि हमने जो अंदर वाला आपको दिख रहा है इसके बल्विभी सुछ द्यूथ यहां यहां पर आपको सांबर बढ़ां चाहता हूं समझना यह मैं मिटा दे रहा हूं 106 मीटर लंबा था इधर जितना था उधर है उतना उधर भी है तो कोई मतलब नहीं है तो इनके आप नाम लिख लो जैसे इफ यहां पर मैंने बढ़ाया था इह हो गया इधर आया आया एफ हो गया आप अगर एछी देखे हो एफ और ईवी अबी इएफ एक आयद बण रहा है ना रैक्टेंगल बोटरा था नहीं अधर देखो बटता तो सी डिजी एक रैक्टेंगल बन रहा है ये ये बनाने एक र ह्याई तमझो सुम्यें क्या करना का ड़ाए इस या निजे और इंबर रहा है इसली आधार क मि에서 टो हम क्या करें दोठेंगल और अरण क्सा तो सब्सक्राइब तो टोटल आकर्ति शुर्ण जो रेसिंग नेक इस का सहला जाएगा ऐ moments लिखिए पथ का छेत्रफल बराबर या फिर एरिया आप रेसिंग ट्रेक इक्वल मैं हिंदी में ही लिख रहा हूं पथ का छेत्रफल इक्वल क्या हो जाएगा लिखो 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 पटा पट लिखो आयत ए वी इएफ का आगे दिख रहा है ना ठीक है दोनों का एक केम लिख लो ना तथा CDGH तथा CDGH का छेत्रफल प्लस दो अर्धबरित हैं यहां पर ध्यान देना आपको ठीक है प्लस टू इंटू बड़े अर्धबरित का छेत्रफल बड़े अर्धबरित का छेत्रफल और फिर माइनस छोटे अर्धबरित का छेत्रफल आप कहोगे यह कौण जमेला है, देखो समझो, देखो बाबू, यहाँ पर एक चीज आपको बहुत सिमांदरी समझना है, यह जो मैं मिटा रह 촬영 Mills it is ना मैंने समझना, भी यह फोयज़ तो यह आपका अर्धबृत बन हमारा हाथ जा रहा है यह जा रहा है और एक और ये बन रहा है यह बन रहा है नहीं लेकिन रुटadore से मातलब नहीं हमें जुत एरिया करनी है जहां हमारा है है रहले मां रहा scoring की का याणिस हो कि हमें इन दोनों अर्द्वृत्तों के बीच की जो जगा है उसका एरिया, फइंड करना यह जहां में आप्यर्व हैं प्ई些क्राण हूं समझे आऊ हमें इसका एरिया, तो क्या करेंगे इस बड़े वाली-द खैद्रफल से diez ट्ररफणा घठा देंगे शेत्रफल ठीक है चलो अब इनका सबका अलग अलग निकाल लेंगे निकाल के जोड़ घटा लेंगे जो भी जैसे कह रहा है ठीक है तो चलो अलग अलग कर लेते हैं बाद में इसमें महां रख देंगे लिखिए आयत A B E F का सेत्रफल इकल L into B यहनी लंबाई गुड़ चोड़ाई होती है लंबाई इसकी 106 है चोड़ाई आपको पता है यह 10 दिया गया था यह 10 दिया था याद है कि नहीं यह 10 दिया था बाबू यह 10 देख लो किताब में भी लिखा है कोईशन में ठीक है तो यह 106 गुड़ा ठीक है इफी तरह फे आयत दूसरे वाले सी डी जी एच सी डी जी एच का छेत्रफल इसमें भी लंबाई 106 चोड़ाई दस यह भी 1060 मीटर यह आ गया दोनों अब बड़े अर्धवरित का छेत्रफल और छोटे अर्धवरित का छेत्रफल इसी में थोड़ा आपको और समझ देखिये कच्छा 10 में पहुंचे याद रखना समझ के चलोगे कोईश्टन इकजाम में कर जाओगे बहुत अच्छा नंबर मिलेगा बड़े कुश्चन में आएगा नहीं समझोगे सिर्फ कमेंट के पीछे जो पढ़े हैं पढ़े रहने दो मैं एक नाम नहीं बोलूँग पढ़ाई कर लो कोई डाउट है नीचे नंबर चल रहें उन पर संपर करो बताया जाएगा यहां पर सिर्फ पढ़ाने दो सीरियस हो जाओ अब बड़े हो गया चलो तो क्या करना है यह इतना समझ में आपको अब बड़े अर्थब्रित का चेत्रफल बड़ा अर्थब्रित यह वाला अब इसका रेडियस कितना होगा तिरिज्या कितनी होगी लिखो बड़े अर्थब्रित का स्टिज़तरफंट में निकालना था नहीं हमें लगता पर और धी निकालना थी। fam डेखो जो अर्धबृत्ष का सुन्सक्रेशार होता है ये 2 है तो क्या होगा पाई आर स्कॉयर होगा अपांट टू होगा यहां पर देखो आर हम कैप्टल में यूज करेंगे क्योंकि हमें बड़े और छोटे दोनों अर्धबृत का निकालना है ठीक है तो यह पाई आरी स्कॉयर बड़े में ठीक है समझ रहे हो मान रख लो सबका जो थोड़ा समझने वाली चीज है जिनको नहीं समझ मैं आएक फिर बता दूंगा मैं वीडियो एक बार फिर से बैक करके देख लेना ठीक है समझने वाला है आयत के दोनों किनारों के अर्धबृतों का छेद्रफल यानि अब हम यह निकाल रहे है टू इंटू बड़े यह सोब्सक्राइब करेंगे क्योंकि एक बड़ा बृत है और एक चोटा बोल रहा है न तो यह क्या है अर्धबृत था इसी में तो इसके लिए भी पाई इसमाल आरि उच करेंगे अपान टू समझने की कोशिस करो कोई दिक्कत नहीं है यह हमने क्या किया जो बड़ा वाल आर्द बृत हमने यह बड़ा वाला माना थैं भाहर से। यह अब समझो यह तो आपका साड़ था पूरा पूरा यह दस था इधर भी यो10 महाँ छाली कि यह समझकी चलना है ठीक है बताओंगा रखना पड़ेगा कि इसमें आप ये पन्तु कौमन निकाल सकते ओ कि पाइपान्टू कामन निकालोगे आर काई स्कौाइर माइनस आर काई स्कौाइर क्योंकि पाई-आपान्टू जुकि फाइपान्टू दोनों में है यह दो से दो कट जाएगा New dollar is щоб आपकुछ भी रख सकते हो चाहे डेसमल में रख दो चाहे 22 हट रखदो पाई कमान 22 बटा 7 इंटू अब कैपिटल आर कमान आया न यहां भी मने बताया न यह 60 है यह 10 है यह दस है तो पूरा-पूरा ब्यास निकालोगे तो 80 आयेगा यह अर्धवरित है ध्यान रहें यह पूरा-पूरा असी का आधा 40 यानि capital R कमान ही हो जाएगा 40 का स्कॉयर माइनस इसमाल आर इस छोटे वाले रेडियस को देखना है चाहे इधर से ही देख लो यह है यह यह पूरा साथ है ना बाबू ब्यास साथ है तो इसका आधा 33 होगी यानि यह कितना हो जाएगा 30 का स्कॉयर समझ में आ रहा है ना बहुत आसान है अब कोई दिक्कत है नहीं कर लो देखो इसको यहां बड़ा ब्रेकर लगा लो अच्छा रहेगा यह चार चुब का सोला देखो 40 का स्कॉयर जब करेंगे बाबू तो यह सोला सो आएगा ठीक है 30 का स्कॉयर करोगे 900 आएगा इसमें से घ सकते हो कि यह 22 सो आया क्या निकाल रहे थे हम लोग इसका छेतरफल निकाल रहे थे किसका दोनों अर्धवरित्तों का छेतरफल 22 सो आया है पहले बाले आयत का 160 दूसरे का 160 इन सब को जोड़ दीजिए फाइनल आंसर आजाएगा जल्दी इसको लिख लीजिए मैं मिटा रहा हूं ठीक है इन सब को ऊपर वाले मेन फार्मूले इसमें रख दीजिए आंसर आजाएगा पुल मिलाके जोड़ना ही है तो चलो लिखो आता हां पत्थ का छेतरफल बराबर वही तो निकालना था एरिया आफ रेसिंग ट्रेक फाइनल आराव तोड़ तोड़ के कई पार्ट में अलग-अलग किया गया है ठीक है पत्थ का छेतरफल बराबर सेतरफल बराबर कितना एक हजार फार्ट धन एक हजार फार्ट धन एक हजार फार्ट धन बाइस सो जोड़ लीजिए तिरालीस सो बीस सम्थिंग आएगा न हम क्यों तिरालीस सो बीस है तो आएगा जोड़ लो यह दोनों जोड़ोगे एक हजार दूना दो हजार साथ दू मेटर स्कॉयर चुकि क्या है छेत्रफल है इफले मेटर स्कॉयर तो इसका आंसर आ चुका है किसी को कोई डाउट है आप कमेंट करके बताइए नहीं संकोज भीना किसी टेंसन की मिलते हैं फिर अगली कलास में तब तक के लिए कलास को लाइक और शेयर करके जाईएगा कोईशन कैसा लगा जरूर बताईएगा समझने की कोशिस करिए नहीं समझ में वीडियो को एक बार बैक करके फिर से देख लीजिए पीछे करके वीडियो फिर से देख लीजिए ठीक ह पंकज कुमार अभिने पूजा ठाकुर तो अदेश पूजा और यह कौन है कभीर इस्टडी रोहित इन सबके कमेंट आ रहे हैं जो रोज जुड़ते हैं उनका नाम भी हम बोलते हैं ठीक है सबके कमेंट मुझे दिख रहे हैं को इंक्वाइरी है कमेंट करो बताएंगे आदू डाउट तो फिर पढ़ाई कैसे हो पाएगे इसलिए नंबर चल रहे हैं उन पर संपर करो ठीक है थैंक्यू